कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी आज Bihar दौरे पर थे। इस दौरान उन्होंने राजद नेता tejaswi yadav के साथ एक विशाल संयुक्त जनसभा को संबोधित किया। Bihar के पूर्व उपमुख्यमंत्री और आरजेडी नेता tejaswi yadav ने कहा, प्रधानमंत्री जी की भाषा का स्तर इतना गिर चुका है कि कोई भी परिवार के लोग उनका भाषण नहीं सुनना चाहते। क्या बात करते हैं? मंदिर, मस्जिद, मछली, मटन, मुजरा, ऐसी बातों का वो जिक्र करते हैं, ये उनके लिए मुद्दा है।
हम हिसाब मांग रहे हैं रोजगार के सवाल पर, हम हिसाब मांग रहे हैं महंगाई के सवाल पर, हम हिसाब मांग रहे हैं इस देश की गरीबी के सवाल पर, हम हिसाब मांग रहे हैं लोकतंत्र और संविधान पर, जो लगातार हमले हो रहे हैं पिछले 10 साल से उन हमलों के खिलाफ।
हम पढ़ाई, दवाई, कमाई, सिंचाई, गरीबी, बेरोजगारी, महंगाई की बात करते हैं। तेजस्वी बैठकर ही रैलियों को संबोधित कर रहे हैं। आज Bakhtiyarpur में उन्होंने कहा, मेरी हड्डी में चोट है। डॉक्टर ने कहा था कि आप 3 हफ्ते बेड रेस्ट कीजिए।
साथियों,
मैंने कहा कि तेजस्वी बेड रेस्ट तभी करेगा जब तक मोदी जी को बेड रेस्ट न करा दे। इस अवस्था में मैंने 230 सभाएं की हैं। दरअसल राहुल गांधी के खटाखट वाली बात को पीएम नरेंद्र मोदी ने अपनी चुनावी रैलियों में खूब टारगेट किया। इसके पलटवार में विपक्ष के नेताओं ने उस बात को प्रचारित करना शुरू कर दिया। आज तेजस्वी के बाद राहुल गांधी बोलने के लिए खड़े हुए तो नौकरी के मुद्दे पर सरकार पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि सरकार ने अग्निवीर स्कीम लागू कर जवानों को मजदूर बना दिया है। हमारी सरकार 4 जून को आ रही है और हम अग्निवीर योजना को फाड़कर कूड़ेदान में फेंकने जा रहे हैं।
मंच पर उपस्थित आदरणीय राहुल गांधी जी,
राहुल ने कहा कि 5 जुलाई को करोड़ों महिलाओं के अकाउंट में ठकाक से डाल देंगे।
मंच पर उपस्थित मुकेश सहनी जी, दीपांकर जी,
अगस्त सितंबर 5 तारीख को 8,500 रुपए खटाखट खटाखट मिलेंगे।
meria kumar जी,
साल भर में 1 लाख रुपए दिए जाएंगे।
हम लोगों के प्रत्याशी अंशुल, आप बताओ प्रधानमंत्री जी ने Bakhtiyarpur के लिए कोई काम किया हो तो आप एक काम बता दो जो Bakhtiyarpur के लिए किया हो। केवल झूठ बोला कि नहीं बोला? कोई नौकरी दी, महंगाई कम की, गरीबी कम की, कोई बढ़िया अस्पताल बनवाया, कोई बढ़िया यूनिवर्सिटी बनवाया, कोई काम Bakhtiyarpur के लिए इन लोगों ने नहीं किया। इसलिए हम लोग काम की बात करते हैं और प्रधानमंत्री जी की भाषा का स्तर इतना गिर चुका है कि कोई भी परिवार का लोग बैठ करके उनका भाषण नहीं सुनना चाहता, कोई भाषण नहीं सुनना चाहता। क्या बात करते हैं? मंदिर, मस्जिद, मछली, मटन, मुजरा, ऐसी ऐसी बातों का वो जिक्र करते हैं। ये उनके लिए मुद्दा है। हम बात करते हैं पढ़ाई, दवाई, कमाई, सिंचाई, गरीबी के बारे में बात करते हैं, बेरोजगारी के बारे में बात करते हैं, महंगाई के बारे में बात करते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री जी को Bihar आकर के गाली देना है, लालू जी को गाली देंगे, तेजस्वी को गाली देंगे, राहुल जी को गाली देंगे। इतनी मर्यादा गरिमा प्रधानमंत्री पद का कम से कम रखना चाहिए था। इनसे बड़ा झूठा प्रधानमंत्री और कोई नहीं है। विश्व में अगर सबसे कोई झूठा प्रधानमंत्री है तो उसका नाम नरेंद्र मोदी जी है। ये इतना झूठ बोलता है कि गोबर को भी हलवा बना देते हैं। कोई बताओ, अच्छे दिन आने वाले थे, कहां गया अच्छे दिन? ठग लिए कि नहीं ठग लिए? एक बार ठगाया, दो बार ठगाया, लेकिन तीसरा बार ठगाने वाला नहीं है। इसलिए मोदी जी गारंटी देते हैं। क्या गारंटी देते हैं? तेजस्वी को जेल भेजने का गारंटी देते हैं, लेकिन राहुल जी और तेजस्वी नौकरी देने की गारंटी देता है। हमने सत्रह महीने पांच लाख लोगों को सरकारी नौकरी दिया, तीन लाख प्रक्रियाधीन कराया। हम लोगों ने नियोजित शिक्षक कर्मियों को साढ़े चार लाख जो थे उनको सरकारी कर्मी का दर्जा दिया। जाति आधारित गणना हमने कराया, पचहत्तर परसेंट आरक्षण हम लोगों ने कराया। कोई भी भाजपा शासित राज्य में अगर पचहत्तर परसेंट हो तो हमको बता दो। ओबीसी का, ईबीसी का, एससी का, एसटी का हम लोगों ने आरक्षण की सीमा को बढ़ाने का काम किया। लेकिन प्रधानमंत्री जी यहां आकर के झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोलने का काम कर रहे हैं। तो देखो भाई, आप लोगों से हम इतना कहेंगे, मिजाज रखिए टनाटन टनाटन टनाटन। अरे मिजाज बानू टनाटन टनाटन टनाटन, नौकरी मिलेगा फटाफट फटाफट फटाफट। बहनों के खाते में लाख रुपया जाएगा खटाखट खटाखट खटाखट। अब बीजेपी हो जाएगा सफा चट सफा चट सफा चट। कांग्रेस और लालटेन पर वोट गिरेगा ठकाठक ठकाठक ठकाठक। माले को वोट पड़ेगा ठकाठक, वीआईपी को वोट पड़ेगा ठकाठक।